Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो जहाँ से ब्लॉग को ख़त्म किया था वहीं से ब्लॉग को फिर से शुरू कर दिया है। तो आरोही के पापा ने यहाँ पर अलमारी को सेट कर दिया है, लेकिन अभी हो सकता है कि हम इधर उधर थोड़ा सा कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक है आरोही के पापा तो ये बोल रहे थे कि यहाँ पर सही से सेट भी हो गई है और थोड़ी सी फर्श जो है ना कि ऊंची नीची है, लेकिन वहाँ पर थोड़ी सी थोड़ा सा पुट्ठा लगा दिया है, तो आराम से अलमारी यहाँ पर अच्छे से सेट हो गई है। तो यहाँ पर अंदर मैंने अंदर आ गई अलमारी, उसके बाद में खोल कर देख रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें निकली हैं, सही से है सभी चीज़ें या नहीं है, क्योंकि जहाँ से हम लाए थे उन भैया ने बोला था कि सभी चीज़ें अच्छे से चेक कर लेना, अगर कुछ थोड़ी बहुत अगर गड़बड़ी होगी तो हम बदल देंगे। तो इसी वजह से हम यहाँ पर देख रहे थे अच्छे से, और खुशी तो बहुत ज़्यादा है, हमें भी बहुत ज़्यादा खुशी है और आरोही को भी हमारी बहुत ज़्यादा खुशी है। और थोड़ी सी आज हम लोगों से गलती हो गई थी अलमारी लेने के बाद में, वो भी आप सभी को बताएंगे, क्योंकि हम लोगों ने अलमारी ले ली थी, उसके बाद में जिस ऑटो पर अलमारी आई थी उस पर लदवा भी दी थी, और उसके बाद में ये गलती हो गई थी कि आरोही के पापा वहीं दुकान पर हम लोग सभी लोग थे, और हम लोगों ने सोचा कि जो दुकान वाले भैया हैं उनका कुछ जाने जाने पहचाने ही ऑटो वाले भैया हैं, लेकिन ऑटो वाले भैया एकदम से अनजान थे। तो फिर जो है ना कि रास्ता तो उन्होंने पूछ ली थी कि कहाँ पर ले जाना है इसको और कैसे किधर से जाएगी, तो वो सारी चीज़ें तो बता दी थी, लेकिन हम लोगों को इतनी जानकारी नहीं थी कि इनके जाने भी ये भैया नहीं है। तो वो भैया जो है ना कि पहले से ही ऑटो भगा कर ले आए, तो इतना हम डर गए। और उन भैया ने एक तो और भी हमें डरा दिया कि एक बार ऐसा हुआ था कि जो है ना कि कूलर लदवा दिया ऑटो पर और ऑटो वाला भगा कर ले गया, और आज तक कूलर का पता भी नहीं चला है कि कहाँ लेकर गया और कौन था। तो इसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा डर गए थे, क्योंकि ऑटो वाले भैया जो थे एकदम से आगे आगे भगा कर ले आए थे। और फिर हम लोग बहुत जल्दी जल्दी से आए। फिर उसके बाद में कुछ भी आरोही को भी खिला पिला नहीं पाया था और ना ही कुछ चीज़ें ले पाई थी। तुरंत से हम लोग वहाँ से निकल पड़े। वैसे तो एक लोग ऑटो पर आते तो ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन वहाँ पर बीच बिल्कुल भी नहीं बचा था, और फिर अकेले अच्छा भी नहीं लगता है किसी अनजान के साथ में आओ। तो मैंने कहा चलो साथ में ही चलेंगे, लेकिन ऑटो वाले जो थे वो एकदम से आगे आगे भगा कर ही ले आए। और जब देखा हम लोगों ने उनका जब पीछा किया तो फिर जब मिले वो, तब एकदम से जो है ना कि हमें थोड़ा सा अच्छा लगा। और वैसे तो हम इतना ज़्यादा डर गए थे कि पता नहीं किधर साइड से लेकर गए हैं, किस रस, किस वाले रास्ते से लेकर गए हैं। तो ये जो है ना कि हम लोगों से गलती हो गई थी कि हमें उनके साथ में आना चाहिए था और या फिर एक लोग ऑटो पर आते तो ये डर ना रहता, लेकिन एकदम से डर गए थे कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं। काफ़ी हम लोगों ने पीछा किया, तब जाके जो है ना कि जिस रास्ते से बताया था उसी रास्ते से वो भैया लेकर आ रहे थे। और इधर आप सभी से हम मिले हैं सुबह के टाइम, तो सुबह थोड़ी सी मैंने अलमारी की साफ़ सफाई की है, क्योंकि आरोही के पापा बोल रहे थे कि जो भी चीज़ें रखनी है इसमें रख लेना, तो मैंने कहा चलो ठीक है रख लेंगे। और आज वैसे दिन है बृहस्पतिवार का और तारीख है अट्ठाईस, तो आज मैंने कहा चलो आज दिन थोड़ा सा सही, वैसे दिन तो सभी अच्छे होते हैं, लेकिन मैंने कहा कि शुक्रवार को रखेंगे, सभी चीज़ें अच्छे से सेट करेंगे। वैसे वैसे आरोही के पापा बोल गए थे कि आज ही सभी चीज़ें इसमें रख लेना, क्योंकि जो कंबल रजाई ये सारी चीज़ें बाहर पड़ी हैं, ये भी बकस में अच्छे से सेट हो जाएंगी। और कपड़े इसमें रख लेना सारे जो भी कपड़े हैं, और वैसे भी हम कपड़े तो सारे अलमारी में ही रख लेंगे, तो बकस हमारा खाली हो जाएगा, उसमें और बाकी की चीज़ें हम रख लेंगे अच्छे से, तो उसमें भी जगह हो जाएगी और दिक्कत भी नहीं होगी कपड़े निकालने में। और इधर चाय नाश्ता सुबह का हो चुका है, उसके बाद में मैंने आरोही को भी तैयार कर दिया है और हम भी नहा चुके हैं, पूजा हो चुकी है। और सब्ज़ी शायद मैंने पहले से ही बना ली थी, उसके बाद में नहाए हैं और नहाकर बस रोटियां सेकने लगे हैं, क्योंकि खाना बनाने की देरी हो रही थी, तो मैंने कहा चलो यहीं पर बना लेते हैं। अब तो गैस पर अब की बार हम लोग बना रहे हैं, लेकिन ऐसा हो जाता है कि किसी किसी दे, किसी किसी दिन देरी थोड़ी सी हो जाती है। वैसे तो देरी इतनी ज़्यादा नहीं होती है, आरोही भी खाना खाकर जाती है और खाना लेकर भी जाती है। तो आज भी दाल चावल बनाए हैं और रोटियां सेकी हैं। आज दाल बनाई है, चना की दाल बनाई है और उस दिन मैंने अरहर की दाल बनाई थी। इस वक्त ज़्यादा कुछ दाल बन रही है, दूसरे तीसरे दिन दाल बन जाती है, क्योंकि आलू जो है ना कि आलू इन दिनों में अच्छा नहीं लगता है और अब एकदम से गर्मी शुरू हो गई है, तो आलू की सब्ज़ी कुछ अच्छे से बन भी नहीं पाती है या फिर कुछ उसमें डालने वाली चीज़ें हो, खाली खाली आलू की सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है। और ठंडे मौसम में तो आलू की सब्ज़ी अच्छी लग रही थी, लेकिन इन दिनों में अच्छी नहीं लग रही है बिल्कुल भी। अब हरी सब्जियां आएंगी तब जो है ना कि आलू के साथ में कुछ ना कुछ पड़ जाएगा तो अच्छी लगेगी। और इधर यहाँ पर मैंने संभाल दिए हैं बिस्तर सारे, और कंबल ऐसे ही पड़ा था तो कंबल को भी घरी करके मैंने रख दिया है। और कल यहाँ पर बालू बहुत ज़्यादा आ गई है, तो मैंने कहा आज पोंछा भी लगा देते हैं। झाड़ू तो वैसे सुबह के टाइम लगाई थी, लेकिन यहाँ पर पोंछा नहीं लग पाया था, तो मैंने कहा अब पोंछा लगा देते हैं, जो भी साफ़ सफाई है वो कर देंगे यहाँ की।
और इधर आज बहुत ज़्यादा मिट्टी पड़ी थी क्योंकि आरोही के पापा यहीं पर जूता रख देते हैं और आरोही के पापा और आरोही सबसे ज़्यादा चप्पल पहनकर यहाँ पर आती हैं। आरोही भी चप्पल पहनकर आ जाती है और आरोही के पापा भी, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा यहाँ यहाँ पर धूल मिट्टी हो जाती है। तो बस जल्दी जल्दी से पोछा लगा देते हैं। और जो जूता मैंने आरोही के पापा के निकाले हैं वो हम बाहर निकाल दिए हैं, बिल्कुल बाहर निकाल दिए हैं, वो हम वहाँ पर घर में रख देंगे, यहाँ पर नहीं रखेंगे। नहीं तो ये चप्पल पहन कर जाते हैं और अंदर जूता पहनते हैं, तो इसी वजह से बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी हो जाती है। वैसे इतनी ज़्यादा धूल मिट्टी ना हो। और जो यहाँ पर पायरदान पड़ा है वो भी मैंने बाहर निकाल कर डाल दिया है, उसको आज हम धुलेंगे। होली के दिनों में मैंने नहीं धुल पाया है क्योंकि इतने सारे काम ही हो गए थे, तो मैंने कहा चलो बाद में धुल देंगे। और इतना ज़्यादा गंदा भी नहीं था, अब की बार मैंने बाहर नहीं उसको डाला है, अंदर ही बस बिछा था तो ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है, तो आज मैंने कहा चलो धुल देते हैं। और इधर यहाँ पर पोछा लग चुका है, बाहर मैंने झाड़ू लगा दी है। अब की बार बाहर जो है ना कि जहाँ पर ईंटें बिछी हैं वहाँ पर नहीं धुला है। अब जो आगे साइड में थोड़ी सी मिट्टी है तो वहाँ से अगर हम पानी डालते हैं तो इधर फिर कीच हो जाती है, रपटन्ना हो जाता है, तो ऐसे ही छोड़ देते हैं। और वैसे तो पहले थोड़ी सी जगह थी तो बस पानी डालकर अच्छे से, और यहाँ पर बस पोंछा लग चुका है। उसके बाद में ये पैरदान मैंने धुल दिया है बाहर वाले नल से। और फिर आ गए हैं घर पर, यहाँ पर मैंने धुले हैं बर्तन। खाना तो बन चुका था, सभी ने खाना खा भी लिया है और बर्तन धुल दिए हैं। और यहाँ की भी साफ़ सफाई कर देते हैं क्योंकि ये काम रोज़ के हो जाते हैं। रोज़ के काम पहले तो यही सोच रहे थे कि पहले हम करेंगे ये वाले काम, लेकिन फिर मैंने कहा चलो बाद में कर देंगे। बस पोंछा ही लगाना बाकी रह गया था तो ये भी लग चुका है। और अभी थोड़े से कपड़े पड़े हैं, कपड़े धुलेंगे। आरोही के हैं, आरोही के पापा के, सभी के कपड़े पड़े हैं तो कपड़े धुल कर भी डाल देंगे साथ में ही। और उसके बाद में हम आए हुए थे बगिया, आप सभी को दिखाते हैं। आज बगिया में थोड़ा सा काम हो रहा है। जो सरसों बची थी वही वाली सरसों यहाँ पर झोरी जा रही है, तो थोड़ी बहुत सरसों आज भी इसमें निकल आई थी तो झुर चुकी है। बस ये सारी चीज़ें अभी समेटनी है। यहाँ पर पापा झोर रहे थे और बुआ, और कोई नहीं आया था, बस पापा बुआ ही लगे थे काम में। तो मैंने कहा चलो चलते हैं, देखते हैं, और थोड़े बहुत जो भी काम बाकी रह गए हैं वो करवा देते हैं, क्योंकि हम तो घर में ही लगे रहे सारे कामों में। और वैसे तो हैं तो बहुत सारे लोग घर में, लेकिन इन दिनों में नंदद जी की तबीयत नहीं ठीक है तो वो भी कुछ काम नहीं करती हैं, उनसे करवाते भी नहीं हैं, लेकिन कभी-कभी वो करने लगती हैं काम। आज भी करने के लिए आई थी काम, तो मैंने मना कर दिया था घर के काम करने के लिए, लेकिन वो मानती नहीं है। कई दीदियाँ हमारी कमेंट करती हैं।
कि आपकी ननद की तबीयत नहीं ठीक है, फिर भी आप लोग काम करवाते हो और दो दो लोग हो करने वाले, तो ये तो बात सही है दीदी, लेकिन वो मानती नहीं है। जब भी उनकी थोड़ी सी हल्की तबीयत होती है तो बस काम करने में लग जाती हैं, जबकि हम मना भी करते रहते हैं क्योंकि इतने ज़्यादा काम नहीं है, कर लेते हैं, साथ में करवा लेती हैं तो थोड़ी सी हेल्प मिल जाती है। और इस वक्त तबीयत उनकी बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और बुआ आराम कर रही थी वहाँ पर बैठी, तो बुआ बोलने लगी कि थोड़ी सी धूप ज़्यादा है तेज़, तो अभी नहीं हटाएंगे कुछ भी, ऐसे ही छोड़ दो। तो मैंने कहा चलो ठीक है। तब तक हम घर आ गए थे और इधर यहाँ पर लगा देते हैं झाड़ू। ये जो है ना कि तीन साढ़े तीन बजे की हमारी झाड़ू लग रही है। एक एक टाइम सुबह लगती है, उसके बाद में खाना पीना हो जाता है, फिर दोपहरी में लगती है, फिर लगती है शाम के तीन या चार बजे के टाइम। तो झाड़ू तीन टाइम हमारे यहाँ लगती है। तो झाड़ू मैंने लगा दी थी, हर जगह साफ़ सफाई कर दी है। और उसके बाद में हम बगिया आ गए थे, क्योंकि अब इतने टाइम थोड़ी सी हल्की धूप हो गई है और गर्मी तो बहुत ज़्यादा लग रही है। धूप ज़रूर कम है लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर पसीना पसीना हो गए थे, जो भी <laughs> मांग में सिंदूर भरा था, सूखा वाला सिंदूर भरते हैं तो एकदम से पसीना पसीना हो गया था, बह गया था मेरा सिंदूर भी। और यहाँ पर बुआ हैं, पापा भी हैं, पापा भी कुछ काम में लगे थे। जो हम लोग ये जो सरसों की ये तुरिया बोलते हैं हम लोग, जो ये इनमें छियाँ लगती हैं छोटी छोटी सी, वही वाली निकाल रहे हैं, उधर साइड में डाल रहे हैं। तो वहाँ पर पापा ही तब तक तब तक इसको डंडे से झाड़ रहे थे कि इसमें जो भी दाने बच गए हों वो भी अच्छे से निकल जाएं। और इतनी सरसों निकली है, इसमें भी थोड़ी बहुत निकल आई है, तो एक बार के लिए तेल पिरवाने के लिए हो जाएगी। जिसको हमारे यहाँ जब तेल पिरवाने के लिए जाते हैं तो इसको तौल कर लेकर जाते हैं तो घानी बोलते हैं। और यहाँ पर बस जल्दी जल्दी से हम और बुआ लगे थे दोनों लोग, तो जल्दी हो गया था थोड़ा सा। वैसे अकेले के लिए बहुत देरी लगती और काफ़ी काम भी था, तो दो हम दो लोग लगे थे और पापा भी थे साथ में, तो जल्दी से यहाँ के सारे काम हो गए थे। और अभी इसको साफ़ करना बाकी है, तो बुआ बोल रही थी कि आज नहीं साफ़ करेंगे, किसी दिन अच्छे से हवा चलेगी और एक तरफ ही हवा चलेगी, उस दिन इसको अच्छे से यहीं पर उसा लेंगे तो अच्छे से साफ़ हो जाएगी। और वैसे तो घर पर भी साफ़ हो सकती है पंखे से, लेकिन वहाँ पर काफ़ी धूल मिट्टी हो जाएगी और बराबर से सभी लोग निकलते रहते हैं तो वहाँ पर ठीक नहीं रहेगी। तो यहीं पर बुआ किसी दिन अच्छे से इसको साफ़ कर लेंगी। और बस अब थोड़ी सी बाकी रह गई है, इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। और तब तक बुआ डंडे से झाड़ रही थी सरसों, जो कि जो भी दाने बचे हों वो भी निकल जाएं अच्छे से। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और बहुत सारी दीदियों ने हमारी कमेंट किया है, जो आपने हरी वाली साड़ी ली है वो बहुत ही प्यारी लग रही है आप पर। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत अच्छी अच्छी बातें हमें बताते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है।
जो बातें हमें पता नहीं होती हैं वो बातें बताते हो। और ननद जी यहाँ पर खड़ी हैं, थोड़ी सी इतने टाइम भी तबीयत ठीक है तो फिर से हमारी ननद जी आ गई हैं, आरव को खिला रही हैं, क्योंकि लेटी रहती हैं तो लेटे लेटे भी ये परेशान हो जाती हैं, कभी कभी रोने लगती हैं, कभी कभी बातें आतें करती रहती हैं बैठे बैठे, और ज़्यादातर ये परेशान रहती हैं, रोने लगती हैं अपने आप ही जब दर्द ज़्यादा बढ़ जाता है। आप सभी को कल भी बताया था कि रोने लगती हैं बहुत जल्दी से, आँख में इतना ज़्यादा दर्द है। और इधर आरोही आ गई थी, आरोही के मैंने कपड़े बदल दिए हैं क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा आरोही ने गंदे कर लिए थे खेलते खेलते। तो यहाँ पर आरोही अब खाना खा रही हैं। कद्दू की सब्ज़ी बन चुकी है, हमारी देवरानी जी ने बना दी है, कद्दू की सब्ज़ी बनाई है। और एक सब्ज़ी आलू की बनाई है, आलू शिमला मिर्च और टमाटर सभी चीज़ें डाली हैं। तो अभी एक सब्ज़ी आलू वाली बन रही है और कद्दू की सब्ज़ी बना चुकी हैं। तो तब तक मैंने कहा आटा लगा देते हैं, जल्दी हो जाएगी थोड़ी सी। सभी को भूख भी लगी थी और जब भूख लगी होती है फिर सभी लोग लग जाते हैं खाना बनाने में। आज सुबह के टाइम आप सभी को बताया था कि दाल चावल बनाए थे, तो दाल कम थी तो दोपहरी के लिए सभी को नहीं हो पाई थी। और इधर बुआ भी आ गई थी खाना खाने के लिए, बुआ को भी भूख लगी थी तो बुआ के लिए लगा दी है थाली। और थोड़ा सा कद्दू आरोही के पास में बच गया था तो मैंने कहा चलो हम भी खा लेते हैं एक रोटी, हमें भी भूख लगी थी। और हमारी दीदियाँ कमेंट करती हैं कि काम के साथ में अपन अपनी सेहत का भी ध्यान रखा करो, तो जी दीदी बिल्कुल ध्यान रखते हैं। और यहाँ पर तो मैंने भी एक रोटी खा ली थी। आरव बहुत ज़्यादा खुश हैं, आरव खेल रहा है आरोही के साथ में। वो जब भी आरोही आती है तो आरोही के साथ में खेलता है तो बहुत ज़्यादा खुश रहता है। और आरोही जब पढ़ने चली जाती है स्कूल तो आरव बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि कब आएगी कब आएगी दीदी, तो दीदी के साथ में हम खेलें। और इतने टाइम बहुत ज़्यादा आरव खुश है, बुआ के साथ में खेल रहा है और आरोही के साथ में। और आरोही यहाँ पर नाच कर दिखा रही थी आरव को, क्योंकि आरोही जब भी नाचती है तो आरव बहुत ही हिसाब से देखते हैं। और उधर मैंने खाना खा लिया था, उसके बाद में कुल्ला कर लिया है। और यहाँ पर बुआ भी अभी भी बैठी हैं क्योंकि नीचे तो बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। आज आज भी बहुत ज़्यादा गर्मी है, पसीना निकल रहा है जब हम लोग चूल्हे के पास में बैठे थे। तो मैंने कहा चलो बस जल्दी जल्दी से रोटियां सेंक लेते हैं। देवरानी जी हमारी रोटियां बेल रही हैं और हम सेंक रहे हैं। तो सारी रोटियां हम पतली वाली सेकेंगे। और आज मैंने आप सभी के साथ में शाम का रूटीन शेयर किया है और खाने पीने की चीज़ें दिखाई हैं। वैसे सुबह का भी रूटीन आप सभी के साथ में शेयर किया है और शाम का भी, दोनों टाइम का शेयर किया है। और इधर आरोही अभी खेल रही है, थोड़ा सा उजाला है, इतना ज़्यादा अंधेरा भी नहीं हुआ है। बाहर की साइड में अभी हल्का सा उजाला है।
और रोटियां हमारी जल्दी से ही सिक गई थी क्योंकि दोनों लोग लग गए थे तो जल्दी हो गई थी थोड़ी सी। वैसे अकेले से सेंको तो ज़्यादा टाइम लग जाता है और सारी रोटियां सेंको तो काफ़ी आटा भी लगाना होता है। सभी लोग घर पर हैं तो उतना ही ज़्यादा आटा लगाना होता है। और जब सभी लोग घर पर होते हैं और एक साथ में बैठकर खाना खाते हैं तब और भी ज़्यादा रोटियां सभी लोग खाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है। तो इन दिनों में सभी लोग एक साथ में बैठकर खाना खाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। हमारे यहाँ सभी लोग घर पर ही हैं। और इधर फिर रोटियां सेक चुकी हैं, उसके बाद में आज ही शाम को ही हम chulhe ki putai भी कर देंगे। वैसे तो सुबह के टाइम करते हैं, लेकिन मैंने कहा आज अभी कर देते हैं। किसी किसी दिन नहीं करते हैं और किसी किसी दिन जब भी मन होता है या फिर टाइम होता है तो कर देते हैं। तो आज अभी थोड़ा सा टाइम था तो मैंने कहा चलो पुताई भी यहाँ पर कर देंगे। तो आग जो थी, अभी आग बहुत तेज़ थी, गर्मी जितनी तेज़ होगी उतनी ही तेज़ आग होगी। तो आग को मैंने काफ़ी टाइम हो गया है कर दी थी बरोसी में। उसके बाद में चूल्हा भी हमारा ठंडा हो चुका है। फिर हम आ गए थे पुताई करने के लिए और पुताई करके फिर चलेंगे, तब हम लाइट बंद करेंगे। मैंने कहा अभी लाइट जलने देते हैं, पुताई भी साथ में ही करके तब चलेंगे। तब तक हम यहीं पर थे, आरोही थी, आरोही के पापा भी थे। और यहीं पर हमारा आज माला भी टूट गया था, जो कि मंगलसूत्र थोड़ा सा एक धागा निकल गया था तो मोती भी बिखर गए थे। तो वो मोती भी मैंने फिर सारे उठाए। आरोही की वजह से टूट गया था क्योंकि आरोही बहुत ज़्यादा शैतानियाँ करने लगती है और हमें बिल्कुल उठने नहीं दे रही थी, तो इसी वजह से टूट गया था। और इधर आप सभी लोग चलेंगे हम लोग घर। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा। Good night.